हेलो फ्रेंड्स, neha ki pakashala में आप सबका स्वागत है। इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मुझे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी वीडियो ज़रूर देखिए। मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। आप हम स्टार्ट करते हैं अपनी recipe. चलिए।
तो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ बथुए की दाल। इसके लिए मैंने बथुआ ले लिया, उसे अच्छे से साफ़ करके अब मुझे उसको बारीक बारीक से कट कर लेना है। मैं चाकू से ही कट कर रही हूँ, आप अगर ना कर पाएँ आप कैंची से भी कट कर सकते हैं। ये देखिए मेरा पूरा बथुआ कट चुका है। अब बथुए की दाल को हम इसमें जो दाल लेते हैं वो हमारी होती है उड़द की दाल। इसके लिए मैंने उड़द की दाल ली है। छिलके वाली दाल ही लेनी है इसके लिए, इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। दाल को अच्छे से साफ़ कर लेंगे। तीन से चार बार आप इसे धो लीजिए अच्छे से, फिर इसे साफ़ करके हम इसे यूज़ करेंगे। मैंने दाल धुल ली है, अब मैं इसे कुकर में डालूँगी। सिंपली आप जैसे दाल चढ़ाते हैं बस इसको वैसे ही चढ़ाना है। इसे कुकर में डाल देंगे आप धुली हुई दाल को, और जो मैंने बथुआ काट के रखा था वो बथुआ भी साथ में मिक्स कर देंगे इसके, और इसे पूरा बथुआ मैं डाल दूँगी। बथुआ ज़्यादा रखना है दाल से। अगर आप एक कटोरी दाल लेते हैं तो आप समझ लीजिए आप इसमें तीन कटोरी बथुआ डालेंगे। और इसमें नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, आप इसमें नमक डालिए और इसे बस ढक्कन लगा के प्रेशर कुकर में इसे दो सीटियाँ लगा देंगे। अब हम तड़के की तैयारी करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है एक प्याज और तीन से चार लहसुन के पीसेस जो होते हैं वो उसको कट कर लिया है। और मैंने ली है लाल मिर्च पिसी हुई और खड़ी लाल मिर्च सूखी हुई और लहसुन, ये लाल मिर्च हो गई मेरी, जीरा हो गया, हींग हो गई और थोड़ा सा धनिया पाउडर। ये सारी चीज़ें मैंने तड़के के लिए ली है। अब मेरी दाल पक चुकी है, देखिए अब दाल पक चुकी है। अब मैंने कढ़ाई ली है, मैं तड़का लगाऊंगी इसी में कढ़ाई में। इसमें मैंने सरसों का तेल डाला। अब इसमें सबसे पहले हम हींग डालेंगे। हींग को थोड़ा सा भुन जाने देंगे। ये दाल सर्दियों में खाइए, बथुआ गर्म होता है और इसकी दाल ना बहुत अच्छी बनती है, तो बहुत tasty है। अब इसमें मैं खड़ी हुई लाल मिर्च को डाल दूँगी तोड़कर। तीखा आप अपने हिसाब से रखिएगा जितना आप खा सकें। अब इसमें हम जीरा डालेंगे भुनने के लिए, जीरा भून लेंगे। अब ये सारी चीज़ें हमारी भुन जाएंगी अच्छे से। अब इसमें हम लहसुन और प्याज डाल के भून देंगे। मैंने लहसुन डाल दिया, हल्का भुन गया। अब इसमें मैं प्याज भी ऐड कर दिया। अब प्याज को भी अच्छे से भून देंगे। देखिए बहुत ही tasty दाल बनेगी। इसका तड़का बहुत ही अच्छा बनता है।
मेन इसमें तड़का ही होता है, इसके तड़के का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब ये सब अच्छे से भुन जाएंगे तो जो हमने मसाले लिए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए प्याज हमारा भुन गया है लगभग, हल्का सा और हो जाए बस। देखिए कितना अच्छा लग रहा है, कलर बहुत अच्छा आ गया है, ये अच्छे से भुन गया है। बस प्याज ब्राउन हो जाए हल्का सा, इतना ही इसे भूनना है, हल्का ब्राउन गोल्डन ब्राउन हो जाए कलर इसका। देखिए कलर इसका चेंज होने लगा है। अब प्याज लहसुन हमारा ब्राउन हो गया है। अब हमारे जो मसाले और बचे हैं, धनिया पाउडर और लाल मिर्च, उसे भी हम इसमें मिक्स कर देंगे और भून देंगे। ये देखिए मिर्ची का कलर आ गया बढ़िया। और हल्की सी हम इसमें ना कश्मीरी मिर्च भी ऐड करेंगे। मैंने एक चम्मच कश्मीरी मिर्च भी इसमें ऐड कर दी, उससे कलर और इसका अच्छा आ जाता है। अब इसका तड़का क्या, तड़का हम लोग दाल में ले जाके डालते हैं। मैंने इसका तड़का कढ़ाई में तैयार किया है और ये तड़का तैयार होने पे ना दाल हम इसी में कढ़ाई में पलट देंगे, उसे तड़के के साथ थोड़ा सा और भून देंगे दाल को। देखिए मेरा तड़का तैयार है बिल्कुल। अब मैंने इसमें अपनी दाल ऐड कर दूंगी। देखिए अब ये दाल को और तड़के के साथ अच्छे से मिक्स करके थोड़ा सा पका देंगे। बस बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, बहुत ही tasty बनती है। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा एक बार। देखिए कितना अच्छा कलर आ गया, कितनी अच्छी दाल लग रही है। अब मैं इसे सर्व करती हूँ, निकाल लूँगी मैं इसे। ये देखिए देखने में कितनी tasty लग रही है। और ऊपर से गार्निश के लिए मैंने इसमें हरी मिर्च और थोड़ा सा ऊपर से रख दी है, थोड़ा सा गार्निश के लिए। देखिए कितनी अच्छी लग रही है, बहुत tasty बनती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, मुझे ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी और एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।